तो मैंने सो निर्णय ले लिया था कि एक रॉकेट लॉन्चर लेके मेरे मिशन अकम्प्लिश का रिपोर्ट देना था। छाती में एंड बाजू में एंड मेरे ग्रेनेड मेरे पैर पे फटा हुआ था।
जी भर के लगाओ निशाने, तुम चट्टानों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। जी भर के लगाओ निशाने, तुम चट्टानों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। जिनकी रगों में देश प्रेम बहता है, उन्हें ये जख्म नहीं मार सकते। मैं हूँ आरजे स्वाति और चल रहा है बजाओ फॉर अ कॉज, जहाँ हम दिल से कह रहे हैं वी फॉर वेटरन्स, जो है हमारे पूर्व सैनिकों के लिए रेड एफएम की एक छोटी सी कोशिश। इस मुहिम के जरिए हम उन जाबाज सेनानियों को सपोर्ट कर रहे हैं जिन्होंने देश की सलामती को अपने जीने की वजह बना लिया। इन्हीं में से एक वेटरन आज मेरे साथ हैं, कर्नल दिवाकरन पद्म कुमार पिल्लई शौर्य चक्र, जिनकी शौर्य गाथा को पूरा देश सलाम करता है। जय हिंद कर्नल।
जय हिंद।
28 साल पहले मणिपुर तमेंगलोंग में लोंगड़ी पबरम के इलाके में हुए उस एनकाउंटर की मेमोरीज आज भी ताजा हैं।
पहले तो आ, मेरे तरफ से रेड एफएम सुनने वालों को सब प्यार भरा सल्यूट। जय हिंद, जय भारत। आपका जो पहला सवाल है उसका जवाब मैं मैं कैसे भूल सकता हूँ? ये तो एक फेमस डायलॉग है, some people live a lifetime in a moment, और उस उन पलों में मैं आज भी, no, you remember that forever. It was कई बार नो, कभी कोई गाना सुनते वक्त या कोई न्यूज़पेपर पढ़ते वक्त हम उस मेरे को कई बार वो एनकाउंटर याद आता है, कई छोटे बच्चे देखने पर या तो ये एक मेमोरी है जो हमारे जो गाव है, जो फिज़िकल गाव है बॉडी में, वैसे ही मेरे दिमाग में छपा हुआ है and it can never be forgotten. और मेरा मेडल, एक्चुअल मेडल तो शौर्य चक्रा नहीं है, मगर उस एनकाउंटर के मेमोरीज जो है और जो उस एनकाउंटर के बाद में उस गांव वालों ने जो प्यार दिया है वो है मेरा असली मेडल, जो मैं आज भी बड़े गर्व से पहन के चल सकता हूँ।
तो सर, उस एनकाउंटर में आप बुरी तरह से घायल थे, आपको गोली लगी थी, आप पे ग्रेनेड फेंका गया था। अच्छा, आपके साथ साथ दो छोटे बच्चे भी थे जो घायल हुए थे, लेकिन आपकी हालत ज्यादा बुरी थी। लेकिन जब आपको इवैक्यूएट किया जा रहा था तब आपने अपने से पहले उन बच्चों को बचाने के लिए कहा कि इनको लेके जाओ पहले। उस वक्त में आपके मन में एक बार भी ये ख्याल नहीं आया कि अगर मेडिकल अटेंशन में कहीं डिले हो गया तो कुछ भी हो सकता है? इतनी हिंसा और लड़ाई के बीच इंसानियत को आगे रखने का एक ख्याल कैसे आपके जहन में आ पाया?
फौज में जैसे हम भर्ती, पहले बात तो हम फौज में भर्ती इसलिए होते हैं क्योंकि हम अपने देश को और अपने देशवासियों से प्यार करते हैं। हम उनके लिए जो जो हम वेपन्स लेते हैं, इनको बचाने के लिए लेते हैं, इनको मारने के लिए। जब मैंने ये दो बच्चे देखे जो जिनको घायल हुआ, जिसका इस लड़ाई में कोई हिस्सा नहीं था और कोई इनका रोल नहीं था, तो जो हमारे मिलिट्री एकेडमी में सिखाया जाता है the safety honour welfare of your country and countrymen come first वो मेरे you know दिमाग में सिखाया जाता है मैं बचपन से। उस समय मेरा मिशन था कि is you know there was a competition government of India का रिट होना था वहाँ पे वहाँ पे इंसर्जेंट्स ने अपना लगा रखा था। और वो कंपटीशन था इंडियन गवर्नमेंट का जो डेमोक्रे हमारे संप्रदाय में जो जो लिबर्टीज़ एंड फ्रीडम्स एश्योर किए हैं, उसको अपहोल्ड करना और विसावी the insurgents जो डिमांड कर रहे थे फ्री नागालैंड फ्री नागालैंड तो जो कॉन्टेस्ट था हम दोनों के बीच में था, जो इंसर्जेंट्स और हम, इनमें बच्चों का कोई रोल नहीं था। ना तो वो जानते थे किस रीजन के हैं या किस रिलीजन के हैं। तो उनको there was no way they would have been evacuated या जिस तरह से उनको घाव गो, गोली लगा था there was army helicopter उनके लिए वापस नहीं आता। तो only way I could have saved them is to insist that you know they should be evacuated first so I it was something and my commanding officer Colonel now Brigadier Nautiyal he said to the pilot कि अगर इसका आखिरी ख्वाहिश है इसको पूरा करो you know so
oh. आप घायल थे। आपने अपनी जगह दो बच्चों की ज़िंदगी बचाने का डिसीज़न लिया और इन सबके बीच में जो इंसर्जेंट्स थे जिन्होंने आप पर फायरिंग की थी वो सरेंडर कर चुके थे और ज़ाहिर सी बात है काफ़ी डरे हुए भी थे। गाँव वाले भी डरे हुए थे। तो एग्जैक्टली आप हमें वो वो सिचुएशन क्या थी उसको विज़िट करा सकते हैं? क्या हुआ था उस ऑपरेशन के दौरान?
ये 1994 की बात है जब you know आपको मालूम है कश्मीर में जो इंसर्जेंसी शुरू हो गया था तो उधर से हमारे army divisions eight mountain division वगैरह जो थे वो मूव कर गया था वहाँ पे। हमारे बटालियन को ब्रिगेडियर नौटियाल को खबर मिला था कि इस इलाके में कोई इंसर्जेंट्स हैं जो एक रेडियो टावर और एक ब्रिज को ब्लो अप करने के लिए गैदर हुए हैं। तो मुझे मिशन दिया गया था इनको सर्च और लोकेट करने का और डिस्ट्रॉय करने का, इनका मिशन कामयाब होने से पहले। तो मैं एक लॉन्ग रेंज पेट्रोल में गया हुआ था दस बीस दिन के लिए मुझे हम लोग तो I went into that encounter and we knew that they were in the village in the house and enter किया तो ये इंसर्जेंट्स ने ओपन फायर ओपन किया था। मैंने किक करके दरवाजे पे घुसा था तो we entered then that encounter took place they fired at me I fired back and we fired back and then of course the encounter went on for a long time and I was losing lot of blood because मेरे छाती में एंड बाजू में एंड मेरे ग्रेनेड मेरे पैर पे फटा हुआ था। एंड राइफल के बट से भी मुझे कंधे पे मारा गया था। तो मगर तो मैंने निर्णय ले लिया था कि एक रॉकेट लॉन्चर लेके मेरे मिशन अकम्प्लिश का रिपोर्ट देना था। तो हमने गाँव बूढ़ा को बुला के बोला कि हम इसको ब्लो अप करने वाले हैं। तब उन्होंने सरेंडर किया। एंड जब पहले निकला तो तो दो बच्चे निकले थे कि इस बच्चों को इवैक्यूएट कराया गया और वो मिलिटेंट्स जो सरेंडर किए उसके बाद हमने उनको ह्यूमेनली ट्रीट किया। जो कन्वेंशंस है वॉर के।
देखिए किस्मत ने ऐसा मोड़ लिया कि एनकाउंटर के 16 साल बाद ज़िंदगी फिर आपको लोंगड़ी पबरम लेकर आई जहाँ पर आप घायल हुए थे। गाँव वालों ने आपको अपनी ट्राइब में एक ऑनररी पोजीशन भी दी। मुझे ये जानना है सर 16 साल बाद आपने जिन दो बच्चों की जान बचाई थी उनसे मिलकर कैसा लगा आपको? How was that experience?
कई बार मैं सोचा था मगर मुझे दोबारा मौका नहीं मिला। मैं हॉस्पिटल में था कई एक साल तक, उसके बाद मैं मिलिट्री स्कूल में गया।
Hmm.
फिर नो तो तो अचानक एक मेरे दोस्त थे ब्रिगेडियर जॉर्ज, उन्होंने एक पेट्रोल भेजा उस गांव में। तो उस गांव वालों ने मेरे को याद किया कहाँ यहाँ पे एक कैप्टन साहब घायल होके गुजर गए थे।
Oh.
तो उनको बताया गया, ब्रिगेडियर जॉर्ज ने बुलवा के बोला वो तो अभी भी ज़िंदा है, घायल।
Asha, they thought that you could not survive the combat.
Yeah, yeah, they thought because I was bleeding very badly.
You were bleeding profusely, correct?
So I had four bullets in my chest and arms, and my leg was blown.
Oh, Lord.
So they thought I'd lost consciousness there. So they thought that uh, when Brigadier George called the headman and उनको बोला कि तो जिंदा है, तो उन्होंने फ़ोन किया मेरे को उसी समय उनके सामने से ही और कहता आपको गांव में आना पड़ेगा। एंड पूरा गांव शामिल हुआ था उधर and it was a big emotional. तो suddenly I met those people, you know, saw the child जो उस समय सात साल की थी, वो she become married, she had children of her own. Then I met the young boy, there were two children, so I met them. So it was a very emotional.
Oh.
And the grandmother, जिनके घर में वो encounter हुआ था, she was also there and she started crying, you know, hugging me and crying.
Hmm.
And then for me, uh, it felt like I'm meeting my own family member. They gave me land also there. So <laughs> they ended up, yeah, but they told me that this, uh, from this till the other hill is yours.
Oh my God, that's huge.
So I said, I don't want any land. I want some place in your hearts.
जिनका देश पूरा है, जो दिल में रहते हैं, and I think more than that, the आप फौज में एक बार इंडक्ट हुए होंगे, ये सेकंड टाइम आप एक ट्राइब में इंडक्ट हुए हैं। Not many people have such you know stories to share. आपने अपनी चोटों से रिकवर करने के बाद अपना ही स्कूल, मिलिट्री स्कूल बैंगलोर जो है, उसमें नौकरी शुरू करी। वहां पे नई युवा पीढ़ी को ट्रेन करने का मौका मिला आपको। तो डिफेंस सर्विसेज की ट्रेनिंग में ऐसा क्या होता है कि एक आम आदमी, यूथ, साहस और बहादुरी के जज्बे से भर उठता है? क्या सोच है जो एक सैनिक को शौर्य और बलिदान की प्रेरणा देती है?
I think, yeah, of course, being part of that military academy and ethos really helps because you come up in stories of valor, courage, you know, whether it is uh, Salaria or Batra or others, you know, you hear their stories, you feel inspired because what the value that we place on our own life is lesser than what we value our country, you know, compared to our country. And I think that is something that comes to us naturally. Like I told you before, it is it is it is wrong to even think about your own personal safety or welfare or your profit or whatever at that time when you are in the battlefield.
जाने से पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी कि हमारे लिसनर्स जो हैं, हमारे देश के नागरिक जो हैं, जो रेड एफएम से जुड़े हुए हैं इस वक्त, उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
ये जो आज़ादी मिला है हमें अंग्रेज़ों से, हमारे पिताजी एंड हमारे जो पेरेंट्स के जनरेशन है, वो तो they were born in in when the British were ruling us. जो जो लड़के उन्होंने हमें छोड़ा है, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम हमारे आने वाले जनरेशन के लिए Leave this country in a better state जिस तरीके, जिस the way they received it they left it better for us हमारे ऊपर एक, हमारा एक फ़र्ज़ है। It is not just not हमारे राइट्स या uh, हम हक मांगे। एक इस देश को आपके ऊपर भी एक हक बनता है जो हमें अदा करना चाहिए। We should know and it is not by wearing a uniform alone कि आप वर्दी पहन के ही आप देश को सेव कर सकते हो। आप एक किसी भी तरीके से मीन्स आप जहाँ पे भी हो, ईमानदारी और सच्चाई और दिल से प्रेम, देश प्रेम के साथ काम करोगे, वो वो you are doing great service to the country you are being a patriot
तो सर आज हम रेड एफएम की इस छोटी सी कोशिश, जैसे हमने कहा बजाओ फॉर अ कॉज में, जिसमें हम ये कोशिश कर रहे हैं कि जैसे आप लोगों ने you know हमारे देश को सर्व किया, हम देश की जनता मिलकर आपको सर्व करें। I would like to hear you say a few words about we for veterans जो रेड एफएम कर रहा है, इस मुहिम को चला रहा है, इसके बारे में आपका क्या कहना है?
no it's a matter of inspiration हम लोग को so thank you for this V for veterans and मैं तो एक बहुत ही लकी सोल्जर हूँ जो इतने घाव लगने के बावजूद मैं सर्वाइव किया और मैं ज़िंदगी फुल रह you know I could enjoy my life there are many soldiers who don't make it you know and anonymously they go तो उनके लिए आज ये जो आप फ्लैग डे में दे रहे हैं आर्म फोर्सेस फ्लैग डे में it goes to help the you know the soldiers paraplegic homes हैं यहाँ पे, जहाँ पे आर्टिफिशियल लिम्स वगैरह बनते हैं हमारे सोल्जर्स के लिए। मेरे को तो मैं तो लकी था, मेरे पैर रिकन्स्ट्रक्ट कर दिया। Army doctors are the best in the world and I am really lucky but there are many who are not lucky the people lose their legs they lose their limbs and ये जो फ्लैग डे में जो आप कंट्रीब्यूशन देते हैं, इन इन ऐसे सोल्जर्स के लिए या उनके परिवारों के लिए, इनके विडोज विधवाओं के लिए, इनके बच्चों की पढ़ाई के लिए एंड इनके रिहेबिलिटेशन में काफ़ी मदद देता है। सरकार spends all the money that they can do, whatever contribution you do, even if it's one rupee, it's your emotion that matters in remembering them, remembering the soldiers who didn't live beyond, you know, for what they gave.
बहुत बहुत शुक्रिया कर्नल साहब हमारे साथ आज जुड़ने के लिए। हम उम्मीद करते हैं जिन्होंने हमारे लिए इतना किया, हम भी उनके लिए और उनके परिवार के लिए थोड़ा कुछ कर पाए। आप भी बजाओ फॉर अ कॉज का हिस्सा बनना चाहते हैं और चाहते हैं हमारे वेटरन्स को सपोर्ट करना, तो चाहिए केएसबी की वेबसाइट और करिए अपना contribution. Let's celebrate Armed Forces Flag Day together.